Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं geomorphology का chapter the work of glaciers and glaciated landforms. Okay, semester first में ये भी हमें पढ़ना है। geography Honours वालों को पता होगा कि ये चैप्टर है सिलेबस में। सिलेबस के अकॉर्डिंग हम सारा चीज़ कवर कर रहे हैं सेमेस्टर फर्स्ट वालों के लिए। सेकंड के लिए भी हमने कुछ कवर किया हुआ है ह्यूमन ज्योग्राफी में, तो वो भी आप देख सकते हो जो भी सेमेस्टर सेकंड के लिए पढ़ रहे होंगे। तो बेसिकली अभी हम क्या देखने वाले हैं, work of glaciers and glaciated landforms. ठीक है, ये चैप्टर हम आज स्टार्ट करेंगे। इससे पहले जो भी चैप्टर्स हमने कवर किए हुए हैं सबके लिए प्लेलिस्ट गिवन है, आप जाकर के वहाँ से पढ़ सकते हो। एंड अगर notes चाहिए तो उसके लिए भी इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे कि ग्लेशियर्स होते क्या हैं। ग्लेशियर्स बेसिकली सबको पता होगा कि क्या होते हैं, लेकिन फिर भी एक डेफिनेशन हम देख लेते हैं। ठीक है, glaciers are a bulk of ice moving under its weight. ठीक है, बल्क ऑफ आइस, बहुत ज़्यादा आइस होते हैं जो मूव करते रहते हैं। ठीक है, भार की वजह से मूव करते रहते हैं और भी बहुत सारे वजह होते हैं। ठीक है, it forms in areas where the amassing of snow goes beyond its ablation over many years. काफ़ी टाइम लगता है और यहाँ पे स्नो क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा होते हैं। ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा होते हैं कि आपको हर तरफ सिर्फ आइस ही आइस दिखेगा। ठीक है, और ऐसे ऐसा एक एज भी था, प्लेस्टोसिन एज, पता होगा सबको, जिसमें सिर्फ आइस हुआ करते थे। उसके बाद जाकर के फिर हमारा होलोसिन एज आया था जो अभी तक चल रहा है, पता है सबको। अभी आगे हम देखेंगे they are sensitive indicators of changing climate. हाँ, ये क्या है, सेंसिटिव इंडिकेटर्स हैं किस चीज़ के, चेंजिंग क्लाइमेट के, कि क्लाइमेट चेंज कर रहे हैं। क्योंकि पहले बहुत ज़्यादा बर्फ़ ही बर्फ़ हुआ करता था जिसको हम प्लेस्टोसिन एज कहते हैं, और वो क्या हुआ, धीरे धीरे पिघलना शुरू हुआ, क्लाइमेट हमारा वार्म हुआ, घास वगैरह उगने लगे। ठीक है, उसके बाद हमारा क्या हुआ, एकदम क्लाइमेट जब चेंज हुआ, बर्फ़ काफ़ी पिघला, तब हमारा ये होलोसिन होलोसिन जो हमारा एज है वो स्टार्ट हुआ है। ठीक है, I think pronunciation मैं सही से कर पा रही होंगी, पता नहीं। अब आगे देखते हैं कि क्या होता है ये स्नोफील्ड। ठीक है, ये जो हमारे टर्म है कुछ, ठीक है, उनको जान लेना ज़रूरी है जिनका यूज़ इसमें हुआ है। तो उसके बाद है कि हमारा स्नोफील्ड, ग्लेशियर हमने देख लिया, काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ होता है, एकदम बल्क ऑफ आइस होता है जो मूव करते रहते हैं अक्सर। स्नोफील्ड क्या होता है, स्नोफील्ड और neve is an accumulation of permanent snow and ice. ये क्या है, परमानेंट स्नो और आइस का एक्यूमुलेशन है। ठीक है, ये परमानेंटली जमा रहता है। Typically found above the snow line, normally in mountainous and glacial terrain. ये कहाँ पे फाउंड किए जाते हैं, तो स्नो लाइन के ऊपर जो माउंटेनस एरियाज होते हैं, जैसे कि हिमालय हमारा, तो आपको इधर इधर पूरा एकदम क्या दिखेगा, हिमी दिखेगा, हिमानी दिखेंगी, इनमें ग्लेशियर्स दिखेंगे आपको। ठीक है, दिखते हैं एकदम वाइट कलर के। तो वही क्या होते हैं, स्नो फील्ड्स होते हैं जो एकदम परमानेंट है। क्या ऐसा हुआ है कि हिमालय से पूरे के पूरे बर्फ पिघल करके आ गए और वो एकदम वार्म क्लाइमेट हो गया, वहाँ पे बर्फ है ही नहीं बचे, ऐसा नहीं हुआ ना। तो वो क्या हमारे वो स्नो फील्ड्स हैं हमारे। ठीक है, अब स्नो फील्ड कहाँ होता है? स्नो लाइन के ऊपर होता है। तो स्नो लाइन क्या होता है? The snow line on the mountain is a boundary beyond which there is permanent snow. एक क्या होता है? ये बाउंड्री होता है, ठीक है, माउंटेन पे, जिसके ऊपर एकदम परमानेंटली स्नो होता ही होता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या है? It is about 3500 metres above sea level. Basically ये कितना होता है? 3500 मीटर्स होता है सी लेवल के, सी लेवल के ऊपर। Okay, The snow lines location depends on conditions such as elevation, latitude, proximity to the sea, climate, wind direction, exposure and steepness of the slope. देखो ये सारी चीज़ें जो हैं, सॉरी, जो स्नो लाइन हमारा वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है, उसका जो लोकेशन है कि वो यहाँ होगा या यहाँ होगा, स्नो लाइन यहाँ होगा, किस चीज़ पे डिपेंड करता है? तो सी पे डिपेंड करता है, निकटता कितनी है सी से, ठीक है, समुद्र से, ऊंचाई कितनी है, लैटिट्यूड कितना है, क्लाइमेट, विंड डायरेक्शन, ये सारी चीज़ों पे, उसके अलावा स्टिफनेस हो गया, इन सब पे क्या डिपेंड करता है कि किसी भी पर्वत का, किसी भी माउंटेन का जो स्नो लाइन है वो कहाँ होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो स्नो लाइन हमारे बनाए हुए हैं, ये रहा हमारा सी लेवल, ओके, ये हमारा सी लेवल है और ये हमारे पर्वत हैं, ठीक है। ये हमारा माउंट किलिमंजारो हो गया, हिमालयन माउंटेन, आल्प्स माउंटेन और माउंट फोरेल। अब आपको यहाँ पे ये देखना है कि सबके जो स्नो लाइन है वो अलग अलग हैं, ठीक है। इसका देखो है फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगा, इसका फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड है हिमालयन माउंटेन का। इसका स्नो लाइन आल्प्स माउंटेन का कितना है, इसका है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फाइव हंड्रेड बोल सकते हैं, फाइव हंड्रेड सॉरी फाइव थाउजेंड है हमारा ये। उसके अलावा जो माउंट फोरल है उसका कितना है, उसका हमारा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो ये हमारे क्या हैं, ये हमारे हैं मीटर में स्नो लाइन, ठीक है, ये सारे माउंटेन्स के। बुक के अकॉर्डिंग है, कहीं पे किसी को प्रॉब्लम होगी तो आप पूछ सकते हो या फिर बता सकते हो, कहीं पे अगर गलत लगे तो भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या हमारे पास, important glaciers of Himalaya mountain, ठीक है। हिमालयाज के जो इंपॉर्टेंट ग्लेशियर्स हैं, क्योंकि ग्लेशियर्स के बारे में हम पढ़ रहे हैं, तो सियाचिन ग्लेशियर के नाम, इसका नाम तो सबने सुना होगा। उसके अलावा है हिस्पार, बियाफो, बाल्टरो, गंगोत्री, कंचनजंगा एंड केदार बामक ग्लेशियर, ठीक है। सियाचिन ग्लेशियर हमारा ईस्टर्न काराकोरम रेंज में है, ये हिमालय के हैं सारे जो ग्लेशियर्स हैं, ये सारे हिमालय में हैं। और बेसिकली हमारे जो इंडिया में ग्लेशियर्स पाए जाते हैं वो ज़्यादातर हिमालय माउंटेन में ही पाए जाते हैं, ठीक है, पूरे के सारे के सारे ग्लेशियर्स। हिस्पार कहाँ पे हमारा, काराकोरम में, बियाफो भी काराकोरम में, बाल्टोरो भी काराकोरम में। गंगोत्री हमारा है कुमाऊं गढ़वाल में। कंचनजंगा कहाँ है, कंचनजंगा, कंचनजंगा ग्लेशियर हमारा कंचनजंगा एवरेस्ट पे है। केदार बामा ग्लेशियर कुमाऊं गढ़वाल में है, ठीक है। सबको याद कर लेना सब लोग इसको, ठीक है, याद रहेगा तो अच्छी बात है।
आगे हमारे पास क्या है, types of upper surface of glaciers. Types of glaciers नहीं देख रहे हैं, ये जो हमारे ग्लेशियर्स होते हैं, ये जो आइस है, इसका जो अपर सरफेस है वो किस तरह का होता है, क्योंकि कहीं उठा हुआ होता है, कभी ऐसे दरारें पड़ी हुई होती हैं, तो इन सब के टाइप्स हम देखने वाले हैं कि किसको क्या कहते हैं। जैसे ये ऊपर उठा वाला भाग होगा उसको क्या कहेंगे, जो दरारें होंगी उनको क्या कहेंगे, ठीक है। क्रीविसेस सबसे पहले है इन टाइप्स में से। क्रीविसेस क्या होता है? Crevices is simply a deep crack in a glacier और आइस शीट। ये क्या होता है, एक डीप क्रैक होता है, ठीक है, ऐसे क्रैक हुआ, ये काफ़ी डीप तक जाता है, ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, क्रेविसेस कहते हैं, और काफ़ी लंबा भी ये जाता है, ठीक है। उसके अलावा क्या हमारे पास सिरैक्स। सिरैक्स क्या होते हैं? A serac is a large free standing column of glacial ice formed when a glacier is broken up by intersecting crevices. क्या होता है इसमें, एक फ्री कॉलम होता है, उधर हम देखने वाले हैं, अ, देखेंगे फिगर के अकॉर्डिंग, ठीक है, कि किस तरह से ये होता है। एक्चुअली क्या होता है, फ्री स्टैंडिंग कॉलम होता है, ग्लेशियल के टूटने से ये बनता है, ठीक है। बीच में अगर ऐसे टूट गया तो ये फ्री स्टैंडिंग कॉलम जो होता है इसको हम कहते हैं सिरैक्स। उसके बाद है हमारा बर्गश्रुंड, ठीक है। बर्गश्रुंड क्या होता है? Bergschrund are cracks that appear between the moving ice of a glacial and non moving ice और स्टैग्नेंट आइस ऑफ माउंटेन। ये क्या होता है? ये बेसिकली देखो, ये जो टूटा ना हमारा, इसको हम क्या कहते हैं, सिरैक कहते हैं। लेकिन ये जो टूटने के बाद ये जो ऊपर वाला पार्ट है हमारा, ये भी ग्लेशियर है, ये भी ग्लेशियर है, ठीक है। तो ये जो बीच की जो दरारें पड़ी हैं हमारी, उसको हम क्या कहते हैं, बर्गश्रुंड कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा डस्ट वेल। डस्ट वेल क्या होता है? A hollow in the surface of glacier formed by the more rapid melting of ice beneath a deposit of dust. जैसे डस्ट डिपॉजिट हो गए, पत्थर हो गए छोटे मोटे, ठीक है। तो सूरज की जब किरणें पड़ती हैं इस पर तो गर्म होकर के क्या होता है, इसके नीचे हॉलो सरफेस बन जाता है, ठीक है। ये हॉलो हो जाता है, होल बन जाता है, जो कभी-कभी सिलेंड्रिकल से, लगभग सिलेंड्रिकल शेप ही होता है, लेकिन उसके अलावा सर्कुलर भी हो सकता है और भी शेप हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली डस्ट जमा होने से या फिर जो हमारे छोटे-छोटे पत्थर होते हैं उनकी वजह से, उनके गर्म होने से नीचे की आइस पिघल के ये होल ऐसे बनाती है, जिनको हम डस्ट वेल कहते हैं, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, ये देखो, ये है हमारा फिगर जिसमें हम देखेंगे, इनको हम क्रीवर्स कहते हैं। ये क्या है, हमारी दरारें हैं, ठीक है, ये दरारें हमारी, इनको हम क्रीवर्सेस कहेंगे। डस्ट वेल, ये मान लो यहाँ पे डस्ट जमा है तो इसके नीचे क्या होगा, धूप की वजह से ये पिघल करके यहाँ पे ऐसे होल बन जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे डस्ट वेल हो गए। ये हमारे सिरैक्स हैं, free standing part of glacier, ठीक है। ये यहाँ पे टूटा, ये इधर, ये इधर, ठीक है। तो टूटने के बाद ये जो फ्री स्टैंडिंग पार्ट है इसको हम क्या कहते हैं, सिरैक्स बोलते हैं। और ये जो टूटा हुआ पार्ट है, ये जो दरारें हैं, इनको हम क्या कहेंगे, इनको हम कहेंगे बर्गश्रुंड, ठीक है। अब देखो ये हमारा क्या है, इधर से तो अभी नहीं पिघल रहा है, ये ऐसे पिघल के यहाँ पे ऐसे दरारें पड़ गई। तो ये जो मूविंग पार्ट है, क्योंकि ये पिघल पिघल के अब नीचे आएगा और ये जो है हमारा भी उतना पिघलेगा नहीं, तो इसकी वजह से ये नॉन मूविंग पार्ट या फिर स्टैग्नेंट पार्ट और मूविंग पार्ट ऑफ ग्लेशियल के बीच में जो हमारा ये दरार है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम बर्गश्रुंड कहते हैं, ठीक है। सबको समझ में आ गया।
नेक्स्ट हमारा types of glaciers. Types of glaciers देखेंगे, valley glacier, ice cap, piedmont, Piedmont glacier, continental glacier और उसके अलावा टाइडल है, ठीक है। वैली ग्लेशियर क्या होता है? ऑल्सो कॉल्ड valley Glaciers और माउंटेन ग्लेशियर्स। इनको हम क्या कहते हैं? इनको हम, सॉरी ये वैली ग्लेशियर नहीं होगा, इसके अलावा कुछ और है, ठीक है, शायद अल्पाइन या फिर ऐसा कुछ था, पता नहीं, मुझे खुद भी याद नहीं है। तो इसको हम माउंटेन ग्लेशियर भी कहते हैं। They form on mountain side and move downward through valleys, ठीक है, ये माउंटेन के ऊपर बनते हैं और वैलीज के थ्रू ये नीचे की ओर आते हैं, खिसकते रहते हैं, ठीक है, इनको हम कहते हैं valley Glaciers, ठीक है। उसके आगे हमारा, हमारे पास क्या है? Ice cap. Ice cap जो कैप की तरह, जो ढक्कन की तरह बनेगा, आइस जहाँ पे जमा हो जाएगा ढक्कन की तरह, उसको हम कहेंगे ice cap. And ice cap is a dome shaped glacier mass flowing in all direction such as the ice cap of Ellesmere Island in the Canadian Arctic. ये देखो एग्जाम्पल इसका दिया हुआ है, किसका? Ice cap on Ellesmere Island in the Canadian Arctic, ठीक है। तो ये होता है हमारा ice cap जो कि डोम शेप्ड होता है बेसिकली, और चारों तरफ में ऑल डायरेक्शंस में ये ऐसे फैला हुआ होता है, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है? Piedmont glaciers is a valley glacier which has spilled out onto relatively flat plains spreading into bulb like lobes, ठीक है। Piedmont glaciers बेसिकली क्या करते हैं, ये स्पिल्ड आउट होते हैं, ठीक है, जो वैली ग्लेशियर्स होते हैं उधर से ये ऐसे आते हैं और ऐसे टूट करके ये फ्लैट पूरा एकदम फैल जाते हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, जिनको हम Piedmont Glaciers कहते हैं। और ये ग्लेशियर्स पिघल करके कुछ ऐसा भी फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास है कॉन्टिनेंटल। कॉन्टिनेंटल कहने से ही समझ में आ रहा है कि ये पूरे के पूरे कॉन्टिनेंट की बात हो रही है, जिसका एग्जाम्पल क्या है, अंटार्कटिका। अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट है, तो सबसे बड़ा अगर हम कॉन्टिनेंटल ग्लेशियर की बात करें तो वो क्या है, हमारा अंटार्कटिका है, ठीक है। मतलब सिर्फ आपको आइस कवर ही दिखेगा, okay. And ice sheet covering a considerable part of continent. Next हमारा tidal ग्लेशियर, ये क्या कर रहा है, ये हमारा ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टिनेंट का पार्ट एकदम कवर किया हुआ है, और जो अर्थ है उसके जो सोइल्स वगैरह हैं, ठीक है, जो क्रस्ट है उसका कोई पता ही नहीं है कि किधर है, मतलब वो दिख नहीं रही है बेसिकली। हमें क्या दिख रहा है, सिर्फ बर्फ ही बर्फ दिख रहा है किसी भी कॉन्टिनेंट में, तो उसको हम कहेंगे continental ग्लेशियर, जिसका एग्जाम्पल हमारा है अंटार्कटिका का। tidal ग्लेशियर क्या होता है, if a glacier is fed by enough snow to flow out of the mountain and down to the sea, ठीक है। अब ग्लेशियर्स हैं हमारे माउंटेन पे हैं, लेकिन अब ग्लेशियर्स वो पिघलते पिघलते इतने ज़्यादा हो जाएं कि वो कहाँ किसी कांटेक्ट में आ जाए, सी के कांटेक्ट में आ जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं tidal Glaciers. क्लियर हो गया सबका? इसके अलावा तो और कुछ है नहीं हमें जो जानना है इसमें। अ, ये बेसिकली एक फर्स्ट पार्ट था। इसके अलावा हमारे जो भी पार्ट्स आएंगे उसमें हम erosional, depositional work of glacier landforms, ये सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं, ठीक है। So thank you so much. अगर समझ में आया होगा तो वीडियो तो please don't forget to like, comment, share and subscribe. और कहीं भी कोई भी परेशानी होगी तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पे भी आप मैसेज कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much.